19 नवंबर 1951 को जन्मी जीनत अमान को बॉलिवुट की उस हिरोईन के रूप में याद किया जाता है जिसने नाइकाओं की परिभाशा को बदल कर रख दिया जीनत ने जब फिल्मों में कदम रखा तब ज्यादा तर हिरोईने इंडियन लुक में नजर आती थी लेकिन जीनत ने वेस्टन लुक में अपने आपको पेश कर धमाका कर दिया बोल में इसको भी जीनत अमान ने नई परिभाशा दी कैमरे के सामने हिचक तोर वे बिंदास तरीके से पेश आई और यही कारण है कि उनके फैंस ने सेक्स सिंबल खिताब से जीनत को नवाजा जीनत के पिता अमान उल्लाग खान स्क्रिप्ट राइटर थे और उन्होंने मुगले आजम और पाकिजा जैसी फिल्मों की स्क्रिप्ट लिखी जीनत जब 13 वर्ष की थी तब उनके पिता गुजर गए तो जीनत ने अपने नाम में पिता का नाम जोड़ लिया और वे जीनत खान से जीनत अमान बन गई जीनत की मान ने हैंज नामक जर्मन पुरुष से दूसरी शादी कर ली और वे अपने साथ जीनत को भी जर्मनी ले गई वहाँ से वे लॉस एंजल्स पढ़ाई करने गई लेकिन 18 वर्ष की होने पर पढ़ाई अधूरी चोड़ जीनत भारत में करिया बनाने के लिए आए फिल्म अभिनेता रजा मुराद जीनत के कजन है जीनत ने बतोर पत्रकार, फैमिना में काम किया और बाद में वे मौडलिंग की तरफ मुरी ताज महल चाय के लिए उन्होंने मौडलिंग की जीनत ने मिस इंडिया प्रतियोगिता में भी हिस्सा लिया और सेकंड रना आप रही 1970 में वे मिस एशिया पैसिफिक बनी जीनत को ओपी रलहन ने फिल्मों में पहली बार अफसर दिया 1971 में रिलीज हुई हलचल उनकी पहली फिल्म है उसी साल हलचल और हंगामा के पिटने के बाद जीनत ने जर्मनी अपनी मा के पास लोटने का निश्चे कर लिया लेकिन इसी बीच उन्हें बॉलिवूड के सुपस्ता देवानन ने हरे रामा हरे कृष्णा ओफर की जो 1971 में ही रिलीज हुई हरे रामा हरे कृष्णा के लिए जीनत पहली चोईस नहीं थी पहले जीनत वाला रोल जाहिदा को ओफर हुआ था लेकिन वे देवानन की बहन की बजाए उनकी प्रेमिका बनना चाहती थी लिहाजा उन्होंने फिल्म छोड़ दी और देवानन ने जीनत को चुन लिया हरे रामा हरे कृष्णा में जीनत ने अपने आपको वेस्टन स्टाइल में इस तरह पेश किया कि वे करोडों दर्शकों के दिल की धरकन बन गई उन पर फिल्माया गया गीत दम मारो दम आज भी युवाव को पसंद आता है जीनत अमान को देवानन बहत पसंद करते थे जीनत के साथ उन्होंने हीरा पन्ना, इश्क इश्क इश्क, फ्रेम शास्त्र, वरंट, डालिंग डालिंग और कलाबाज जैसी फिल्में की बरसो बाद देवानन ने स्विकारा था कि वे जीनत अमान को चाहने लगे थे 1973 में रिलीज हुई फिल्म यादों की बारात की सफलता के बाद जीनत अमान स्टार बन गई इस फिल्म में चुरा लिया है तुमने जो दिल को गीट जीनत पर फिल्माया गया और वे युवाओ के दिल की धरकन बन गई वेस्टन लुक, होट अंदाज और कपड़े पहनने में कंजुसी के कारण जीनत अमान मेगजीन की पसंदीदा अभिनेत्री बन गई कई मेगजीन की कवकी उन्होंने शोभा बढ़ाई और इसी वज़े से उन्हें कवगल कहा जाने लगा जीनत अमान को कभी अच्छी अभिनेत्री नहीं माना गया इसके बावजूद उन्होंने उस दौर के नामी फिल्म मेकर देवानन, राज कपूर, बियार चोपड़ा, फिरोज खान, प्रकाश महरा, मनोज कुमार, मनमोहन देसाई, राज खोसला के साथ काम किया 1978 में जीनत की दो बड़ी फिल्म सत्यम शिवम सुंदरम और शालीमार फ्लॉप रही जिससे जीनत के करियर पर प्रश्न चिन्ह लग गया लेकिन जीनत ने सफल वापसी की सत्यम शिवम सुंदरम को राज कपोर ने निर्देशित किया जिनके साथ फिल्म करना हर हिरोईन का ख्वाब होता है जीनत ने इस फिल्म में जमकर अंग प्रदर्शन किया और उन्हें को रूप स्त्री के रूप में फिल्म में पेश किया गया फिल्म के प्रदर्शित होने के बाद जीनत की जमकर आलोचना हुई लेकिन बाद में उन्हें इस फिल्म के जरिये ख्याती भी मिली जीनत ने अपने दौर के नामी स्टोज अमिताब बच्षन, धर्मेंद्र, जीयतेंद्र, देवालंद, राजेश खन्ना के साथ फिल्मे की फिल्म डॉन में उन्होंने हिरोईन के बतौर एक्शन किया और उनके रोल की जमकर सराहना हुई डौन के निर्माता नरिमन इरानी की फिल्म के निर्मान के दोरान मृत्यू हो गई थी इसलिए जीनत अमान ने फिल्म में काम करने के बदले में एक पैसा भी नहीं लिया जीनत अमान ने कई फिल्में ऐसी भी की जिन में उन्हें महस सेक्स अपील बढ़ाने के लिए लिया गया अली बाबा और चालीस चोर के बाद जीनत अमान की लोग प्रियता रूस में बढ़ गई किसी हीरोईन के बोल अंदाज को देख उसे जीनत अमान कहा जाता है जैसे परवीम बॉबी को, गरीबो की जीनत अमान, सारिका को, जीनत अमान टू, पदमिनी कोलापुरे को, बेबी जीनत और बिपाशा बसू को, न्यू एज जीनत कहा गया जीनत अमान ने 1985 में मजहर खान से विवाह कर कई पुरुशों का दिल तोड़ दिया 1998 में मजहर की मृत्यू हो गई, अजान और जहान नामक उनके दो बेटे हैं, जीनत की फिरोज खान, इमरान खान, कवलजीत और संजय खान से भी नजदिकियों के चर्चे रहे कहा जाता है कि संजय से भी उन्होंने विवाह रचाया था, जो कुछ दिनों तक ही टिक सका इस बात का खुलासा अभिनेतरी ने अपनी बायोग्राफी The Big Mistakes of My Life में भी किया है, सत्यम शिवम सुंदरम, कुर्बानी, अब्दुल्ला, दोस्ताना जैसी फिल्म में जीनत के अंग प्रदर्शन के कारण याद की जाती है, 1972 में जीनत को फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा के लिए Best Supporting Actress का आवाड मिला